हेलो एस्पायरेंट्स, आप लोगों का कल एग्ज़ाम है SBI clerk prelims का और आप सबके मन में कहीं ना कहीं चल रहा होगा कि क्या हम लोगों के गुड अटेम्प्ट्स रह सकते हैं, क्या हम लोगों की कट ऑफ जा सकती है। तो उस बारे में मैं आज आप लोगों से बात करने आ रही हूँ, जिससे मैंने आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया दे देना है, जिससे आप लोगों का कल पेपर अच्छा हो जाए, आप लोगों के दिमाग में कहीं ना कहीं कुछ बातें रहें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो SBI clerk का बहुत दिन से वेट कर रहे थे कि इसका एग्ज़ाम कब होगा, और बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट भी है, तो उनको ओवरऑल आइडिया लगे सारी चीज़ों का। इस वजह से मैं आप लोगों के लिए जो भी हेल्पफुल वीडियोस होते हैं गाइस, मैं वो लेके आती हूँ। जैसा कि आप सबको पता है, जो भी बच्चे नए हैं मेरे चैनल पर, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं मेरा चैनल, वो लोग सबको मैं बोलूँगी कि चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज आप लोगों के लिए मैं बहुत हेल्पफुल हेल्पफुल वीडियोस लाती रहती हूँ आप लोगों को, जिससे हर चीज़ की ओवरऑल जानकारी मिले। इस वजह से मैं आप लोगों से बोलती हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिया कीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। इस चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक तो पूरा वीडियो को देखना है आपको, और वीडियो को देखने के बाद से जितना हो सके लाइक एंड शेयर कर देना है गाइस, जिससे बाकी लोगों के मन में भी जो डाउट्स चल रहे हैं वो क्लियर हो जाएं। What will be the good attempt in SBI Clerk Pre 2021? क्या आपका गुड अटेम्प्ट रहने वाला है, इस पर मैं बात करने वाली हूँ। उससे पहले आपके लिए कहीं ना कहीं जानना ज़रूरी है क्या कि कट ऑफ्स क्या गए थे 2020 में। तो गाइस मैंने कुछ मेजर स्टेट्स लिख रखे हैं यहाँ पर। आपके बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं मेरे चैनल पर जिनके यहाँ पर स्टेट्स नहीं हैं, मैं मान रही हूँ, लेकिन कुछ का आइडिया आपको लग जाएगा और जिस तरीके से मैं आपको समझाऊंगी इससे आप लोग अपने स्टेट्स का भी निकाल लेंगे कि क्या आपका रह सकता है हिसाब, क्या आपके अच्छे अटेम्प्ट्स रह सकते हैं, कितने आप लोग अटेम्प्ट करके आएंगे जिससे आपका एग्जाम क्लियर होने की 99% संभावना रहेगी। ओके, तो यूपी की बात कर लूँ, यूपी से बहुत बच्चे फिल करते हैं और यूपी का इसलिए मैंने सबसे ऊपर भी रखा है। तो गाइस पिछली बार आपका यूपी का जो कट ऑफ गया था वो 71 गया था, ठीक है। आपके बिहार की बात कर लूँ, बिहार में आपका 68.75 कट ऑफ गई थी और गुजरात में गई सबसे कम, सबसे कम जो कट ऑफ गई थी वो गई थी आपकी गुजरात में, और सबसे ज़्यादा जो आपकी कट ऑफ गई थी वो किस स्टेट में गई थी, वो गई थी आपकी पंजाब में, वो गई थी आपकी पंजाब में। पंजाब से जो कम कट ऑफ गई थी वो मैंने यहाँ पर आपका स्टेट लिखा नहीं है, वो आपका था दिल्ली। दिल्ली में आपकी गई थी अराउंड 76 के, ओके, 76 आपकी दिल्ली में गई थी, 77 आपकी पंजाब में गई थी। अगर मैं बात कर लूँ आपकी राजस्थान में, राजस्थान में 68.75 गई थी। मध्य प्रदेश की बात कर लूँ 68.75 सेम इसमें भी रही थी, और महाराष्ट्र में आपकी रही थी 59.75। तो आपको ओवरऑल कहीं ना कहीं आइडिया लग रहा है कि 56 टू, मैं सबसे आपका लोएस्ट और सबसे हाईएस्ट अगर ले लूँ तो 56 टू 77 के अराउंड आपका कट ऑफ देखने के लिए मिला था। आप सबको पता है कि ये जो आपका रहता है वो 100 मार्क्स का पेपर रहता है, तो 100 में से आपकी इतनी कट ऑफ गई थी गाइस।
ठीक है। ये तो आपका ओवरऑल थोड़ा ब्यौरा था आपका कट ऑफ का जो कि 2020 में देखने के लिए मिली थी। बाकी स्टेट्स में भी इसी की कुछ लमसम ऊपर नीचे रही थी गाइस। लेकिन एक आपके लिए इंपॉर्टेंट बात क्या है जो इस बार आप लोगों को ध्यान में रखनी है, जिसके बारे में आप लोगों को जानकारी होगी और किसी को नहीं भी है तो आप लोगों को मैं बता दूं कि गाइज इस टाइम पे जब ये गई थी ना, तो उस टाइम पे आपकी जो वैकेंसी थी, जो आपकी वैकेंसी थी वो गाइज आपकी थी कितनी, हमेशा आपकी 8000 प्लस या 8000 के अराउंड आपकी वैकेंसी देखने के लिए मिलती है और इतनी ही वैकेंसी आपकी पिछले साल थी, ठीक है। लेकिन आप लोगों से मैं अगर इस साल की बात करूं 2021 की, तो आप सबको पता है कि वैकेंसी कम देखने के लिए आई है, इसलिए बच्चे कहीं ना कहीं निराश भी हैं, कहीं ना कहीं उन्हें थोड़ा सा मन में डर भी है। जैसे ही मैं आप लोगों से बात करती हूँ, आपके मैं कमेंट्स देखती हूँ, हमेशा बोलते हो मैम डर लग रहा है, मैम कैसे होगा। तो गाइज ये वीडियो जो आप लोगों के लिए है ना, ये आपको और मोटिवेशन देने के लिए है, जिससे आप लोग एग्जाम में काफ़ी अच्छे से जाओ, काफ़ी मोटिवेटेड होके जाओ। क्यों? क्योंकि देखो, या तो आर या पार, हमेशा मैं आप लोगों से बोलती हूँ, तो हम लोगों को हमेशा ये पॉजिटिव थिंकिंग हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा वाला रोल प्ले कर देती है। ये हमेशा एग्जाम में आप खुद देखोगे, अगर आप पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ जाओगे गाइस तो एग्जाम अच्छा करके आओगे। अगर मैं पिछले साल का ओवरऑल अगर आपका बात कर लूँ कि सारे स्लॉट्स का अगर मैं मिला लूँ कि आपका पेपर कैसा गया था, तो ओवरऑल जो आपका पेपर देखने के लिए मिला था वो ओवरऑल एग्जाम जो था आपका वो इजी टू मॉडरेट था गाइज, इजी टू मॉडरेट। मैं लास्ट ईयर की बात कर रही हूँ, लास्ट ईयर क्यों जानना जरूरी है आप लोगों का, जिससे आप लोग इस बार का आइडिया लगा लो। तो अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो गाइज आपके इंग्लिश में कितने गए थे, 22 टू 25 लगभग सारे ही बच्चे, ये एवरेज ब्यौरा होता है गाइज, लगभग सारे ही बच्चे इतना करके आए थे। टाइम आपको सबको पता है 20 मिनट्स मिलते हैं। फिर मैं बात कर लूं अगर रीजनिंग की, तो रीजनिंग में कितने अटेम्प्ट हुए थे, 28 टू 32। देखिए बहुत बच्चे 35 भी करके आए थे, इवन मैं भी 35 करके आई थी, लेकिन ये होता है आपका सारे कैटेगरी के बच्चों को जिसमें रखा जाता है, जिसको एवरेज बोला जाता है कि एवरेज आपका कितना गया। तो अगर ये है तो आपका ये एवरेज मैं मार्क्स की बात कर रही हूँ कि इतने आप करके आए थे पिछली बार का जो था। और अगर क्वांट की बात कर लूँ तो 26 टू 30, 20 मिनट्स में। तो गाइज ओवरऑल अगर आपका देखा जाए तो ये आपका था 75 टू 80 के बीच में जो गुड अटेम्प्ट माना जा रहा था वो 75 टू 80 के बीच में था। ये था आपका पिछली बार का, और उसके अकॉर्डिंग ये था गुड अटेम्प्ट, और उसके अकॉर्डिंग आपकी ये कट ऑफ्स गई थी। 2020 की बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, मैंने कट ऑफ्स भी आप लोगों को अच्छे से बता दी। और अगर अब मैं बात कर लूँ 2021 में आपका क्या रहने वाला है, तो उससे पहले आप लोगों को ये जानना ज़रूरी है कि 2021 में आपकी 2021 में आपकी वैकेंसीज कितनी हैं, क्योंकि ये जानोगे तो आप लोगों को चीज़ें समझ में आएंगी। और गाइज वैकेंसी में ही कहीं ना कहीं पूरा पूरी 3000 वैकेंसी की गिरावट है, ठीक है। आप देख रहे हैं 8000 प्लस यहाँ और 5000 प्लस यहाँ। तो पेपर कैसा आने वाला है, कैसी आपकी कट ऑफ जा सकती हैं, क्या आपके अटेम्प्ट रह सकते हैं, उसकी बात मैं आपके से करने जा रही हूँ 2021 की। देखिए टोटल जो फॉर्म फिलअप हुए हैं, टोटल फॉर्म फिलअप जितने हुए हैं उसका आइडिया आपको लगेगा तो कहीं ना कहीं आप लोगों को चीज़ें समझ में आएंगी। टोटल फॉर्म फिलअप हुए हैं गाइस 18.5 लाख समझ लीजिए। चलिए मैं 18 लाख प्लस ही कर देती हूँ एक अंदाजे से। 18 लाख प्लस फॉर्म आप लोगों के गिरे हैं इस बार, इतना लोगों ने फॉर्म फिल किए हैं और वैकेंसी है आपकी इतनी। तो गाइज इतनी वैकेंसी पे इतने लोगों का, लेकिन आपको क्या सोचना है, जो आपका कंपटीशन है ना वो उतने बच्चे हैं जिनके मॉक में मार्क्स आ रहे हैं 60 प्लस, 65 प्लस, 55 प्लस। देखो हमेशा ये होता है, जो मैं आप लोगों को अभी बताने जा रही हूँ वो क्या, ये मत कंपेयर करने लग जाना कि मैम मॉक में इतने आ रहे हैं, हमारा ये हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। क्यों, मैं आपको क्या बताने जा रही हूँ कि अगर अगर आपका पेपर आ जाता है इजी टू मॉडरेट, लाइक पिछले साल की तरह अगर मैं बात कर लूँ, देखो शिफ्ट भी डिपेंड कर जाती है, किसी की टफ आ जाती है, किसी की इजी आ जाती है, वो तो आप लोग कल पेपर देख के आओगे तो अच्छे से आइडिया लगेगा। लेकिन अगर मैं बात कर लूँ ईजी टू मॉडरेट अगर आपका एग्जाम आता है तो आपके अटेम्प्ट 75 टू 85 होने चाहिए हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है वैकेंसी कम है, बच्चे ज़्यादा हैं, ठीक है। इतने अटेम्प्ट्स आप करके आओ और पेपर जब ऐसा आता है ना तो इतने अटेम्प्ट्स हो जाते हैं, भले ही आपके मॉक में कितने मार्क्स आ रहे हो, मॉक में आपके 55 टू 65 प्लस तक मार्क्स आ रहे हों, लेकिन आपके एग्जाम में इतने कर पाओगे आप लोग, क्योंकि मॉक थोड़ा सा इससे टफ रहता है गाइस। अब मैं बात कर लूँ कि आप लोग मॉक की पूछते हो मैम मॉक कौन सा लगाना है, तो गाइस मॉक आप लोग Oliveboard का लगा के देख सकते हो। Oliveboard का अगर आप लोगों को मॉक लगाना है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जाइए वहां पर अपने आप को रजिस्टर कीजिए और लॉगिन कीजिए और पेपर देके देखिए। उसके जो फ्री वाले रहते हैं आप लोग वही लगा के देख लो, आप लोगों को आइडिया लगेगा कि मॉक कैसा रहता है। मॉक में अगर आपके इतने आ जाते हैं ना Oliveboard के मॉक में, या फिर आपको कोई और मॉक लगा रहे हैं जो कि अच्छे लेवल का मॉक है, तो आपका इजी टू मॉडरेट अगर पेपर आएगा तो आपका 10 मार्क्स का आप लोगों को कहीं ना कहीं डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा गाइस। यकीन मानो कि आपका इतना रहता है। अगर आपका पेपर कहीं ना कहीं टफ आ गया, कहीं एग्जाम आपका टफ आ गया, क्योंकि उन लोगों को एग्जामिनर को भी कट ऑफ मैच करने हैं, बच्चों का सिलेक्शन करना है। और गाइस हमेशा ध्यान रखना कि Mains से ज़्यादा आपका प्री निकालना टफ हो जाता है, क्योंकि उस टाइम पे ना कंपटीशन ये लेवल रहता है। Mains में क्या होता है, जो प्री में बच्चे निकल चुके होते हैं वही तो Mains में जाते हैं, तो उतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं देखने के लिए मिलता है। इसलिए मैं आप लोगों की हाईएस्ट पॉसिबिलिटी जो मेरे साइड से मुझे लगता है कि हो सकती है वो लेके चल रही हूँ और वो आप लोगों को बता रही हूँ। अगर पेपर टफ रहा तो आपके जो अटेम्प्ट्स रह सकते हैं वो 68 टू 75 आप लोग करके आ सकते हो। देखो, अब ये मत सोचने लग जाना कि साक्षी मैम ने इतना बताया था, यार इतने नहीं हुए तो हमारा पेपर खराब चला गया। ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है। पेपर देने जाओ, अगर मान लो 75 की जगह आपके 70 ही Attempt हुए तो ये नहीं है कि आपका पेपर खराब हुआ है। ठीक है गाइस, आप लोगों ने तैयारी की है, मेहनत की है, और अगर आपके कम है ना, अगर आप अच्छे स्टूडेंट हैं, मॉक में अच्छे मार्क्स ले आ रहे हो, तो अगर आपके कम है तो ओवरऑल आपके साथ जितने भी बच्चों ने पेपर दिया है ना, उनके दो मार्क्स ऊपर दो मार्क्स नीचे, इतना ही डिफरेंस रहता है। इसलिए कभी ये नहीं सोचना है कि हमारा पेपर खराब हो गया है और डिमोटिवेटेड होकर नहीं बैठ जाना है कि हमारा नहीं होगा। मान लीजिए कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मेरे को नीचे में लिखेंगे कमेंट में कि मैम मॉक में हमारे इतने मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो हम लोगों का क्या नहीं हो पाएगा। तो गाइज मेरा आप लोगों से सच में यही सजेशन है और जेन्युइन सजेशन है क्या कि अगर आपके इससे कम आ रहे हैं तो पेपर देने बिल्कुल जाओ, आप लोगों को आइडिया मिलेगा, एक्सपीरियंस मिलेगा पेपर में बैठने का, आ, आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। अभी आपके सामने बहुत सारे पेपर हैं, जैसे कि आरआरबी पीओ क्लर्क है आपका, ibps po clerk है, इवन आपका sbi है, और मैंने आप लोगों को आर आरबीआई के बारे में भी बता रखा है। बहुत सारे आपके सामने अभी एग्जाम्स हैं और आप लोग अच्छा कर लोगे, इसलिए आप सबका ये काम है। मैं आप सबसे बोलूँगी कि पेपर देखे आप लोग कल जब आएंगे, सब लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे आप लोगों के कितने Attempt रहे। और गाइस सबसे बड़ी बात जो होती है वो होती है आप एग्जाम में ध्यान जो रखेंगे, वो आपकी जो सबसे बड़ी बात होने वाली है वो है speed plus accuracy. Speed maintain के साथ साथ ये मत भूल जाना कि मान लो आपने 100 में से 90 कर लिए और एक्यूरेसी है नहीं। गाइज ये बहुत ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करता है आपका एग्जाम क्लियर कराने में, इसलिए एक्यूरेसी पूरी होनी चाहिए, आपकी एक्यूरेसी 100% होनी चाहिए। जिसमें आपको लगे कि हाँ हम लोगों का थोड़ा सा आपको डाउट लग रहा है तो वो थोड़ा डाउट भी 95% टू 99% के बीच का होना चाहिए। उससे कम डाउट लग रहा है, ज़्यादा मत करना, गलत करके आ जाओगे तो आप लोगों का निकलता हुआ एग्जाम भी नहीं निकल पाएगा। तो गाइज आप लोगों की कट ऑफ इसके अकॉर्डिंग ही जा सकती है। आप लोग एक बार एग्जाम दे के आइए, 10, 11, 12, 13 एग्जाम हो जाए, उसके बाद से मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से इसका बताऊंगी कि आप लोगों के कट ऑफ क्या रह सकते हैं। वैसे आपके जो गुड अटेम्प्ट्स हैं वो इसके बीच में रहते हैं, तो आप लोग सेफ साइड पर हो, इसलिए कोशिश करना अच्छे से करो, अच्छे से आप लोग Attempt करके आओ। इवन मैंने आप लोगों को बताया भी है कि आप लोगों को पेपर कैसे Attempt करना है कि आप लोग 85 प्लस मार्क्स ला सकते हो, तो आप लोग उस वीडियो को भी ज़रूर देखने, देख लेना, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है। और एकदम चिल मारो गाइज, अच्छे से आप लोगों ने पढ़ाई की है, यकीन रखो खुद पर, भरोसा रखो, अच्छा करके आओगे। सब लोगों को मैं बोलूँगी ऑल the best, जिन जिन लोगों का एग्जाम है अच्छा करके आइए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो। आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो मैं बनाती हूँ जिसका आप लोगों को नोटिफिकेशन जब ही जाएगा जब आप लोग बेल आइकन को प्रेस करोगे, इसलिए बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। और जितना हो सके वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है आप लोगों को। कोई भी क्वेरी तब भी मन में आ रही हो तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। All the best guys, thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।